अभी तक हमने जो एबनॉर्मल Secondary Growth को स्टडी किया उसमें कैम्बियम नॉर्मल बनती है लेकिन एबनॉर्मल एक्टिविटी शो करती है। अब हम सेकंड हेडिंग में स्टडी करेंगे कि एबनॉर्मल कैम्बियम बनती है जो एबनॉर्मल एक्टिविटी शो करती है। बहुत सी डाइकोट फैमिलीज जैसे अमेरेंथेसी, चीनोपोडियसी, निक्टेजिनेसी इत्यादि में या तो नॉर्मल कैम्बियम डेवलप ही नहीं होती है, या अगर नॉर्मल कैम्बियम बनती है तो थोड़े समय के बाद वह कार्य करना बंद कर देती है और एक नई कैम्बियम या एसेसरी कैम्बियम कॉर्टेक्स या पेरिसाइकिल वाले रीजन से बनती है और इस प्रकार जो स्टील से बाहर की तरफ कैम्बियम बनती है यह एबनॉर्मल एक्टिविटी शो करती है, जिसे हम दो हेडिंग में स्टडी कर सकते हैं। First, formation of ring of vascular bundle embedded in the parenchymatous tissue. इसे हम अमेरेंथस और मिराबिलिस के एग्जाम्पल से स्टडी कर सकते हैं। इनमें एबनॉर्मल जो Secondary Growth होती है वो इस प्रकार से होती है, जैसा कि डायग्राम में दिखाया गया है कि सबसे पहले इनमें एक्स्ट्रा स्टीलर रीजन में पेरिसाइकिल वाले रीजन से एक कैम्बियम बनती है और यह कैम्बियम एबनॉर्मली अंदर की तरफ जाइलम और उसके अल्टरनेट पैरेन्काइमा को बनाती है, जबकि बाहर की तरफ यह जाइलम, सेकेंडरी जाइलम के ऊपर की तरफ सेकेंडरी फ्लोएम और पैरेन्काइमा के ऊपर की तरफ पैरेन्काइमा की सेल्स बनाती है। जब इस प्रकार से एक वैस्कुलर बंडल्स का एक रिंग बन जाता है, उसके पश्चात यह कैम्बियम अपना फंक्शन करना बंद कर देती है। इसके पश्चात इस एक नई कैम्बियम जो है वो बनती है बाहर की तरफ, यह कैम्बियम भी एबनॉर्मली बिहेव करती है, जैसा कि फ़र्स्ट कैम्बियम करती है, उसी तरह ही यह भी वैस्कुलर बंडल्स का रिंग बनाती है, जो एक दूसरे से पैरेन्काइमा के द्वारा सेपरेटेड होते हैं। इस प्रकार एक के बाद एक एसेसरी कैम्बियम बनती जाती है, जो वैस्कुलर बंडल्स के रिंग्स बनाती जाती है, जो पैरेन्काइमा के द्वारा सेपरेटेड होते हैं। बी है formation of ring of vascular bundle embedded in conjunctive tissue. इसमें हम बोगनविलिया और बोरहाविया का एग्जांपल ले सकते हैं। जैसा कि डायग्राम में बताया गया है कि जो एक्स्ट्रा स्टीलर कैम्बियम बनती है, एसेसरी कैम्बियम बनती है, वो अंदर की तरफ़ अल्टरनेट रूप से सेकेंडरी जाइलम और कंजक्टिव टिश्यू के पैचेज बनाती है और बाहर की तरफ़ सेकेंडरी जाइलम के ऊपर सेकेंडरी फ्लोएम और कंजक्टिव टिश्यू के ऊपर कंजक्टिव टिश्यू बनाती है। इस प्रकार वैस्कुलर बंडल्स का एक रिंग बन जाता है और ये वैस्कुलर बंडल्स कंजक्टिव टिश्यू के द्वारा सेपरेटेड होते हैं, या हम ऐसे भी कह सकते हैं कि कंजक्टिव टिश्यू में ये वैस्कुलर बंडल्स धसे हुए रहते हैं। इसके पश्चात ये फ़र्स्ट एसेसरी कैम्बियम अपना काम करना बंद कर देती है और बाहर की तरफ़ एक सेकंड एसेसरी कैम्बियम बन जाती है, जो फ़र्स्ट कैम्बियम के तरह ही वैस्कुलर बंडल्स के रिंग बनाती है, जो कंजक्टिव टिश्यू में धसे रहते हैं या एम्बेडेड होते हैं। इस प्रकार उत्तरोत्तर एसेसरी कैम्बियम बनती जाती है और वैस्कुलर बंडल्स के रिंग बनते जाते हैं। ये तो हमने जो स्टडी किया था, ये हमने डाइकोट स्टेम में एबनॉर्मल Secondary Growth को स्टडी किया। अब हम देखेंगे anomalous secondary growth in monocot stem. Monocot stem जो है उनमें Secondary Growth एब्सेंट होती है, क्योंकि उनमें जो वैस्कुलर बंडल होते हैं वो क्लोज्ड प्रकार के होते हैं, उनमें कैम्बियम नहीं पाई जाती। लेकिन कुछ प्लांट्स जैसे ड्रेसिना, युक्का, अलोए, सेंसिवीरिया, अगेव, इनमें एबनॉर्मल Secondary Growth देखने को मिलती है। यहाँ हम ड्रेसिना का एग्जाम्पल लेकर के मोनोकोट स्टेम में Secondary Growth को स्टडी करेंगे। इसमें स्टेम में एक टिपिकल आउटर एपिडर्मिस पाई जाती है, जिसके नीचे एक स्क्लेरेन्काइमेटस हाइपोडर्मिस होती है और ग्राउंड टिश्यू में बहुत सारे conjoint, collateral, closed vascular bundle embedded रहते हैं। जो इसमें Secondary Growth जो है वो एक मेरिस्टेमेटिक जोन के द्वारा होती है। यह इनर कॉर्टिकल रीजन में डेवलप होता है। यह जो मेरिस्टेमेटिक जोन या कैम्बियम है यह एबनॉर्मल एक्टिविटी शो करता है और बाहर की तरफ कुछ सेल्स बनाता है, जबकि अंदर की तरफ यह बहुत सारी सेल्स बनाता है। इससे बाहर की तरफ जो सेल्स बनती है वो पैरेन्काइमेटस नेचर की होती है, जबकि अंदर की तरफ जो सेल्स बनती है उनमें से कुछ पैरेन्काइमेटस नेचर की और कुछ वैस्कुलर नेचर की होती है। जो अंदर की तरफ पैरेन्काइमेटस सेल्स बन जाती है उनमें बाद में लिग्निन का डिपोजिशन हो जाता है और ये कंजेक्टिव टिश्यू बना देती है। अंदर की तरफ जो वैस्कुलर सेल्स बनती है वो वैस्कुलर बंडल्स बनाती है, उन्हें वैस्कुलर बंडल इनिशियल सेल्स कहते हैं। इन सेल्स में एंटीक्लाइनल डिवीजन होता है, जिससे तीन सेल्स एक रो में बन जाती है। फिर इन सेल्स में पेरिक्लाइनल डिवीजन होता है और पेरिफेरल सेल्स बनती है। उसके बाद में इसमें इरेगुलर डिवीजन होता है। इनमें से जो सेंट्रली लोकेटेड सेल्स होती है वो फ्लोएम में मेटामॉर्फोसिस उनका हो जाता है, जबकि पेरिफेरल जो सेल्स होती है वो जाइलम एलिमेंट बनाती है। इस प्रकार एम्फीवेसल वैस्कुलर बंडल्स बन जाते हैं। ये एम्फीवेसल वैस्कुलर बंडल्स कंजेक्टिव टिश्यू में धसे हुए होते हैं। इसके बाद कैम्बियम की एक्टिविटी थोड़े टाइम के लिए रुक जाती है। बाद में यह कैम्बियम वापस एबनॉर्मल एक्टिविटी शो करती है और अंदर की तरफ एम्फीवेसल वैस्कुलर बंडल्स बनाती है। लेकिन अब जो वैस-, एम्फीवेसल वैस्कुलर बंडल्स बनते हैं उनकी पोजीशन जो पहले एम्फीवेसल वैस्कुलर बंडल बने हैं उनके अल्टरनेट में होती है। अब हम डाइकोट रूट्स में एबनॉर्मल Secondary Growth को स्टडी करेंगे। Abnormal Secondary Growth in dicot root. बहुत से जो डाइकोट प्लांट्स होते हैं उनमें रूट्स स्टोरेज फंक्शन के लिए मॉडिफाइड हो जाती है और स्टोरेज फंक्शन के अडप्टेशन के कारण इनमें एबनॉर्मल या एनामोलस Secondary Growth पाई जाती है, जैसे अम्बेलीफेरी, क्रूसीफेरी, चिनोपोडिएसी, कंपोजिटी, कॉन्वोलुलेसी की roots anomalous Secondary Growth show करती है। जो टीनोस्पोरा की एरियल रूट्स होती है वो Secondary Growth तो नॉर्मल शो करती है, लेकिन इनमें जैसा कि डायग्राम में दिखाया गया है इनमें मेड्यूलरी रेज जो होती है वो बहुत बड़ी-बड़ी और कॉन्स्पिक्यूअस या स्पष्ट होती है, जिनमें ला अधिक मात्रा में जो है रिजर्व फूड मटेरियल प्रेजेंट होता है। यहां हम बिटा वल्गेरिस की रूट को स्टडी करेंगे जो एक टिपिकल डाइकोट रूट है और जिसमें रेडियल डाइआर्च स्टील पाई जाती है। यह एक स्टोरेज रूट है जिसमें एबनॉर्मल Secondary Growth होती है। इसमें शुरू में एक नॉर्मल कैम्बियम बनती है और यह जो नॉर्मल कैम्बियम होती है एबनॉर्मल एक्टिविटी शो करती है। यह नॉर्मल कैम्बियम अंदर की तरफ सेकेंडरी जाइलम और पैरेन्काइमा सेल्स के अल्टरनेट ग्रुप बनाती है, जबकि बाहर की तरफ यह सेकेंडरी जाइलम के अपोजिट तो सेकेंडरी फ्लोएम और इनर पैरेन्काइमा सेल्स के अपोजिट पैरेन्काइमा सेल्स ही बनाती है। इस प्रकार जो है वैस्कुलर बंडल्स का एक रिंग बन जाता है जो पैरेन्काइमेटस सेल्स में एम्बेडेड रहता है। यह पैरेन्काइमा की जो सेल्स हैं वो स्टोरेज का फंक्शन करती है। यह कैम्बियम की एक्टिविटी थोड़े टाइम के बाद सीज हो जाती है और जल्द ही इस कैम्बियम से बाहर की तरफ एक नई कैम्बियम बनती है और जिसे एसेसरी कैम्बियम कहते हैं। यह एसेसरी कैम्बियम भी अंदर की तरफ अल्टरनेटिंग सेकेंडरी जाइलम और पैरेन्काइमा के पैच बनाती है और बाहर की तरफ सेकेंडरी जाइलम के अपोजिट सेकेंडरी फ्लोएम और सेकेंडरी जो पैरेन्काइमा होता है उसके अपोजिट पैरेन्काइमा की सेल्स बनाती है। इस प्रकार वैस्कुलर बंडल्स का एक सेकंड रिंग बन जाता है जो पैरेन्काइमा में धसा रहता है, जैसा कि डायग्राम में बताया गया है। और ये जो वैस्कुलर बंडल्स के रिंग्स होते हैं, जो फर्स्ट रिंग है और सेकंड रिंग है, इनके बीच में भी पैरेन्काइमा की सेल्स पाई जाती है जो स्टोरेज का फंक्शन करती है। इस प्रकार एक के बाद एक सक्सेसिव एसेसरी कैम्बियम्स बनती जाती है और वैस्कुलर बंडल्स के सक्सेसिव या उत्तरोत्तर रिंग बनते जाते हैं।